हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Jagvinder है। चलिए इस वीडियो में हम जानते हैं कि Terminal सर्वर्स में हम क्लाइंट साइड एनवायरनमेंट को कैसे कॉन्फ़िगर और मैनेज कर सकते हैं। मान लीजिए हमारे एनवायरनमेंट में एक ऐसा प्रोग्राम है, हमने एक ऐसी Application डेवलप करवाई है जो कि हम चाहते हैं कि हमारे क्लाइंट्स के Terminal में बाय डिफ़ॉल्ट ओपन हो जाए। तो हम उसको Terminal Services से कैसे कर सकते हैं, इसे हम इस वीडियो में सीखते हैं। इसके लिए हम एक एग्जांपल लेते हैं, जैसे रेलवेज हैं या कोई गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, जहाँ पे आपने देखा होगा कि वो सिस्टम को ऑन करते हैं और ऑन करते ही उनका Terminal एक स्क्रीन उनके सामने ओपन हो जाती है, जिनमें उनको एक पर्टिकुलर टाइप का ही प्रोग्राम रन करने को मिलता है और दूसरे प्रोग्राम्स नहीं। तो हम अपने एनवायरनमेंट में ऐसा ही एनवायरनमेंट क्रिएट करने वाले हैं। तो देखिए, इसके लिए मैं एक प्रोग्राम को सिलेक्ट करता हूँ। तो देखिए, जो हमारे प्रोग्राम्स होते हैं, मान लीजिए एक डायरेक्टरी में पड़े हुए हैं, जैसे कि हमारे Windows के प्रोग्राम्स Windows में, और इसके बाद सिस्टम 32 के अंदर होते हैं। तो इनमें से एक प्रोग्राम हम सिलेक्ट कर लेते हैं, मान लीजिए नोटपैड। तो हम चाहते हैं कि ये जो नोटपैड है ये सभी मेरे यूजर्स को डिफ़ॉल्ट रूप से मिले। नोटपैड की जगह पे कोई दूसरा प्रोग्राम भी हो सकता है जो आप चाहते हैं कि स्टार्टअप उनको क्लाइंट जैसे ही Terminal Server का कनेक्शन बनाए और उनको ये अपने आप से ओपन हुआ हुआ मिल जाए, और इसके बाद अगर वो लॉग ऑफ करें तो उनको और कुछ रन करने की परमिशन ना हो और सिंपली वो इसी नोटपैड को ही यूज कर पाए। तो इसके लिए चलिए इस नोटपैड को सिलेक्ट करते हैं। तो इसके लिए मैं जाता हूँ स्टार्ट में और यहाँ से active directory users and computers में। मान लीजिए मैं टेस्ट यूजर को एक एनवायरनमेंट देना चाहता हूं, तो इसको डबल क्लिक करके यहाँ पे एक टैब होता है एनवायरनमेंट का, इसको सिलेक्ट करता हूं और एनवायरनमेंट में देखिए यहाँ पे लिखा हुआ use this tab to configure the terminal services startup environment. इसको मैं start the following program at log on, ये सेटिंग्स आप क्लाइंट साइड से भी कर सकते हैं, लेकिन अगर क्लाइंट साइड और Server साइड दोनों साइड पे सेटिंग्स हुई होंगी इस तरह की, तो ये सेटिंग्स उसको ओवरराइट कर देंगी। तो मैं यहाँ पे प्रोग्राम बताता हूँ। तो मेरा प्रोग्राम जो है वो पड़ा है C colon window system thirty two और प्रोग्राम का नाम है नोटपैड, या फिर हम वो पाथ दे सकते हैं जो पाथ आपकी अपनी Application जो आपने डेवलप करवाई होगी या आप चाहते होंगे कि क्लाइंट्स को डिफॉल्ट रूप से मिले। तो मैंने यहाँ ये पाथ दे दिया। इसके बाद अप्लाई और ओके करते हैं इसको, और क्लाइंट साइड पे जाके इसकी टेस्टिंग करते हैं और लॉग इन करते हैं as a test user one. तो इसके लिए मैं अपने क्लाइंट पे जाता हूँ। तो मैं अपने क्लाइंट पे आ गया और Server के साथ कनेक्शन बनाता हूँ। अपने Server का आईपी एड्रेस डाल के लॉगिन करता हूं as a test user one और टेस्ट यूजर का पासवर्ड, जो भी हमारा पासवर्ड होगा हमारे एनवायरनमेंट में, वो एंटर करता हूं। तो देखिए कनेक्शन बना रहा है। तो देखिए कनेक्शन बना दिया और देखिए आपके सामने सीधा नोटपैड ओपन हो गया है। इसके बाद जो भी आप काम करेंगे वो नोटपैड में करेंगे और करने के बाद जब भी आप इसको सेव करेंगे तो आप जो भी काम करेंगे इस नोटपैड पे या उस Application पे करेंगे जो आपने अपने क्लाइंट्स को प्रोवाइड की है। इसके साथ साथ आपको एक बात का और ध्यान रखना पड़ेगा कि आपको अपने यूजर्स को शेयर्ड ड्राइव्स देनी पड़ेगी ताकि वो डेटा को सेव कर सकें, क्योंकि अगर हम इसको सेव करेंगे तो देखिए ये सेव में हमारे पास वो पाथ होना चाहिए जहाँ पे मैं इस डेटा को सेव कर सकूँ। तो कोई ड्राइव्स या फिर हम फोल्डर रीडायरेक्शन यूज़ कर सकते हैं ग्रुप पॉलिसीज़ के थ्रू, जैसे कि आपको ग्रुप पॉलिसीज़ के वीडियोस में आपको दिखाया है, या फिर हमारे पास कोई शेयर्ड ड्राइव होनी चाहिए जहाँ पे हम इस डेटा को सेव कर सके ताकि ये इजीली एक्सेसिबल रहे हर जगह से। अब देखिए आप कि अगर हम इसको यहाँ से बंद करते हैं नोटपैड को तो क्या होता है, तो ये सेव करने को कह रहा है, मैं डॉट तो मैं डोंट सेव पे क्लिक करता हूँ और देखिए इमीडिएटली ये लॉग ऑफ हो गया है। यानी कि हमने अगर उसको एक एनवायरनमेंट दे दी है अपने क्लाइंट को, एक यूज़र को, तो हर बार उसको वही एनवायरनमेंट मिलेगी, यानी कि नोटपैड ही उसका ओपन होगा, वो उससे ज़्यादा और कम कोई प्रोग्राम या Application को यूज़ नहीं कर सकता है। तो इस वीडियो में हमने सीखा कि कैसे हम Terminal Services में अपने यूजर्स को एक स्टार्टअप एनवायरनमेंट दे सकते हैं ताकि उनको कुछ भी एफर्ट ना करना पड़े, जैसे ही वो यूजर नेम पासवर्ड डालें उनका जो भी डिफॉल्ट Application है ऑटोमेटिकली ओपन हो जाए। तो इस वीडियो में इतना ही। Thanks for listening.